कीम की ये तस्वीरें साबोली गाउं की हैं यूं समझ लीजिये साबोली गाउं की दर्दनाग दासतां को जब दिल्ली आज तक ने कैमरे पर दिखाया तो प्रशासन जा गया और यहां ना तरफ हेल्थ कैम्प लगा कर कैंसर के मरीजों की जाच की जा रही है बल्किस गाउं के नलों से रिकलने वाले पानी की भी जाच की जा रही है गाउं की तरफ से मेरे पास एक काय था कि हमारे हम एक हैल चेक अप केम्प का और गनाइस किया जाए हाला कि प्रशासन हरकत में तो आ चुका है और साबोली गाउं में कैम का योजिन भी हो चुका है लेकिन अभी तक उन फैक्ट्रियों पर कोई आक्शन नहीं लिया गया है जिन से निकलने वाले केमिकल्स ने गाउं के लोगों को जान लेवा बिमारी तक पहुंचाया है तो क्या परशासन ने कोई हल्प नहीं कि अब जागे जब से हमारा यह मुद्धा थोड़ा जो हाइलाइट हुआ है एक्चुली हमारी फाइट पॉलूशन के खिलाब ही है तो यह मुद्धा न्यूज में आने के बाद तब जाके जो है पॉर्शासन अरकत में आया है बिल् पानी खराब हो चुका है लेकिन जितने मरीज थे उतने नहीं है लेकिन अगर ऐसा ही रहा पानी खराब रहा तो हमारे गाओं में एसा तीसरा व्यक्ति हो सकता है तो इसके उपर क्या परशासन को कहीना कहीं ध्यान देना चाहिए इस वह दिन पहले चंदीगड से भी हमारे गाओं में टीम आई यह पानी को चेक करने के लिए नियम तो यही कहते हैं कि अगर किसी केमिकल फैक्टरी से जहरीला पानी निकलता है तो फिर उसे वाटर ट्रीटमेंट प्लान के जरिये ट्रीट करने के बाद ही जमीन में छोड़ा जाना चाहिए लेकिन गाओं के लोगों का आरोप है कि साबोली में जादतर फैक्टरियां पानी को बिना ट्रीट किये ही बोर्मिल के जरिये जमीन में पहुचा रही है साबोली गाओं से राजेश खतरी के साथ ब्योरो रिपोर्ट दिल्ली आज तक क्रिंचे जमाद बिल्के को बिल्साव कि जर्श के बिल्साव कि जर साथ बिल्स पाना ट्रीव दिल्साव कि पो अ कि जर सब़ों कि टीए है